Hello students, welcome back to another lecture. Last lecture में हम लोगों ने एल्डोल कंडेंसेशन देखा था और उस पर बेस्ड मैंने आपको क्वेश्चन दिए थे। तो चलिए उन क्वेश्चन को फटाफट से क्या कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन पहले बता रखा था मैंने, टू थ्री फोर आपको दिया था बनाने के लिए। आई होप आपने वो बना लिया होगा। तो देखते हैं भाई कि आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ से अगर क्वेश्चन नंबर टू की बात करें तो होना क्या है, यहाँ से क्या आएगा, अल्फा एच निकलेगा और ये अल्फा एच जैसे यहाँ से निकलेगा ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा और जाकर अटैक करेगा। तो ट्रिक बताया था कि पहले क्या बनेगा, पहला स्टेप में जब रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगा डाइल्यूट एन के साथ तो क्या हो जाएगा, सी पे क्या आ जाएगा ओ एच, इसके नीचे कौन जुड़ा रहेगा एच, और इससे कौन जुड़ जाएगा आपका, जहाँ से अटैक हुआ तो अटैक किससे हुआ, सिक्स मेंबर रिंग से, सिक्स मेंबर रिंग, और उस पर यहाँ पर क्या है डबल बॉन्ड ओ, ये हो जाएगा। फिर क्या किया उसको हीट किया हम लोगों ने, तो हीट करेंगे तो क्या होगा, वाटर निकल जाएगा, तो वाटर क्या होगा ओ एच और एच से निकल जाएगा, तो क्या बन जाएगा यहाँ से C H two double bond, और इस डबल बॉन्ड से क्या जुड़ा हुआ है सिक्स मेंबर रिंग, और यहाँ क्या है आपका डबल बॉन्ड ओ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री एक जैसा है, बस फ़र्क क्या है, एक में सिक्स मेंबर रिंग एक में फाइव मेंबर रिंग है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेम होगा, बस जहाँ सिक्स मेंबर है वहाँ क्या हो जाएगा फाइव मेंबर हो जाएगा। तो डायरेक्ट आंसर अगर लिखना चाहें क्वेश्चन नंबर थ्री का तो क्या हो जाएगा C H two double bond, और ये जो डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ है ये किससे जुड़ा हुआ है इस बार फाइव मेंबर्ड रिंग से जुड़ा हुआ है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, इसमें किसी कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर में जो है इसका आंसर मैं पूरा नहीं बताऊंगा, बन गया होगा आप लोगों से, शॉर्ट में बता रहा हूँ एक चीज़ कि आपके पास दो अल्फा है, एक बार यहाँ भी अल्फा है, एक बार यहाँ भी अल्फा है, तो कौन से अल्फा से जुड़ना चाहिए। अगर आप इस वाले अल्फा से अटैक कराओगे तो one two three four five six seven member ring का फॉर्मेशन हो जाएगा, और हम लोग जानते हैं सेवन मेंबर रिंग क्या होता है, अनस्टेबल होता है। तो ऐसा नहीं था कि मैंने लास्ट क्वेश्चन में बताया था कि यहाँ से अटैक करवा के तो आप यहीं से करा दो, मैंने क्या बोला था आपको कि स्टेबल रिंग बनना चाहिए ना, रिंग जो होना चाहिए वो स्टेबलाइज्ड होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। स्टेबल रिंग कितना होगा, सिक्स मेंबर रिंग बनना चाहिए। तो यहाँ से अगर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर और ये क्या होगा फाइव। तो हम लोग जानते हैं कि फाइव मेंबर रिंग जो है वो ज़्यादा स्टेबल होता है किससे, सेवन मेंबर रिंग से। तो क्या होगा, यहाँ से हम लोग फाइव मेंबर रिंग बनाएंगे, मतलब यहाँ से क्या निकलेगा, एच निकलेगा अल्फा हाइड्रोजन, और इस पर क्या आएगा नेगेटिव चार्ज, और यही नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, इस सी डबल बॉन्ड ओ पे क्या करेगा, अटैक करेगा, ये ऊपर जाएगा, फिर फर्दर जैसे मैकेनिज्म होता है हो जाएगा, है ना। तो रिंग का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो आप जो रिंग बनाएंगे आपका जो आंसर आया होगा उसमें क्या होगा, फाइव मेंबर रिंग रहा होगा, और उसमें क्या होगा, इस वन पे ये पार्ट जुड़ा रहा होगा, और जो one two three four five member ring है उस पर क्या आया होगा, एक पे ओ एच आएगा, ठीक है, और फिर ओ एच और एच निकल जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपके पास वहाँ पर अल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। आई होप आपने ये भी बना लिया होगा और किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी को कोई डाउट है तो वो मुझसे बाद में मैसेज करके पूछ सकता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं, जो रिएक्शन का नाम है आपका क्लेजन कंडेंसेशन। तो देखिए क्लेजन कंडेंसेशन में क्या होता है कि बीटा कीटो एस्टर का फॉर्मेशन होता है। मतलब पहले क्या था आपके पास ईस्टर, और जो बन रहा है वो क्या होता है बीटा कीटो एस्टर। तो इसमें क्या करना है, रिएजेंट याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, रिएजेंट मॉलिक्यूल के अकॉर्डिंग बदल सकता है और आपको अपने आप रिएजेंट समझ में आ जाएगा क्या होगा। आपको सिंपल क्या याद रखना है कि जो आया है वो जाएगा भी, है ना। मतलब यहाँ से क्या होगा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ जो ग्रुप है, कि ये जो आप ग्रुप देख सकते हैं, जो मॉलिक्यूल है, ये जो एस्टर है, इसमें अगर हम लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पर दो स्पॉट्स है रिएक्शन के, कि अगर आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग बेस है तो ये अल्फा हाइड्रोजन भी है और ये न्यूक्लियोफिलिक साइड भी है, ठीक है। तो आपको कोई ऐसा मॉलिक्यूल, ऐसा रिएजेंट चाहिए या ऐसा बेस चाहिए जो क्या करे, इस न्यूक्लियोफिलिक साइड पे अटैक ना करे, है ना, क्योंकि ये मैकेनिज्म जो है ये बेस उसी पे। तो हम लोग ऐसा रिएजेंट लेंगे जिससे इस न्यूक्लियोफिलिक साइड पे अटैक करने से कोई फ़र्क नहीं पड़े। मतलब अगर ये जो ओ सी एस थ्री है लिविंग ग्रुप है, तो अगर कोई ऐसा ग्रुप ऐड करे, जैसे ये ओ सी एस थ्री नेगेटिव जो इस पर अटैक करेगा, ये ऊपर जाएगा, डबल बॉन्ड पाई बॉन्ड खुलेगा ना, ये फिर वापस आएगा, तो ये लिविंग ग्रुप की तरह यहाँ से निकल जाएगा। तो देखिए जुड़ा भी कौन, ओ सी एस थ्री, और निकलेगा भी कौन, ओ सी एस थ्री। तो कोई फ़र्क पड़ेगा क्या इस मॉलिक्यूल में? कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मतलब जो आ रहा है वही जा रहा है, है ना। तो जो निकलेगा और जो जुड़ेगा दोनों तो सेम है, तो जब दोनों अगर सेम है तो क्या होगा, रिएक्शन तो आगे बढ़ेगा नहीं। तो रिएक्शन कहाँ से बढ़ेगा, इस अल्फा हाइड्रोजन से। यहाँ जो अल्फा हाइड्रोजन है इस कार्बन पे, यहाँ से रिएक्शन आगे बढ़ेगा। बात समझ रहे कि नहीं? तो क्लेजन कंडेंसेशन में क्या होता है, पहले स्टेप में क्या होता है, यही जो हम लोगों ने पीछे देखा था एल्डोल कंडेंसेशन, उसी से मिलता जुलता क्या होता है, क्लेजन कंडेंसेशन होता है, ठीक है ना, मिलता जुलता, क्योंकि पिछले बार में एल्डोल में आपके पास कोई लिविंग ग्रुप नहीं था, लेकिन यहाँ पर लिविंग ग्रुप है और ईस्टर है, तो ईस्टर में लिविंग ग्रुप क्या है यहाँ पर, यहाँ पर कोई भी हो सकता है, ओ सी टू एच फाइव भी हो सकता है। तो सी टू एच फाइव है तो रिएजेंट क्या लोगे यहाँ पर बताओ, C two H five O negative N A plus in the presence of C two H five O H. बात समझ रहे हैं ना, मतलब जो आपको लिविंग ग्रुप दिखेगा उसी से मिलता जुलता आपका क्या रहेगा, रिएजेंट दिखेगा, ठीक है ना। ये तो आपको रिएजेंट याद रखने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ से खुद से रिएजेंट सोच लोगे कि जो है वही जुड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो जुड़ेगा वही निकलेगा, तो रिएक्शन यहाँ से आगे नहीं बढ़ेगा, तो रिएक्शन यहीं से बढ़ेगा, तो आपको याद रखने में आसानी हो जाएगा। बीटा कीटो एस्टर क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि ये जो है ये क्या आपका एस्टर है, ये क्या आपका एस्टर है, और ये क्या हो जाएगा अल्फा, और ये क्या हो जाएगा बीटा। तो बीटा पोजीशन पे क्या है ये, ये कीटोन है, तो इसलिए नाम क्या हो गया इसका, beta keto ester. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग इसको बीटा कीटो एस्टर क्यों बोलते हैं। तो कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि बताओ भाई बीटा कीटो एस्टर कौन से मेथड से हम लोग बना सकते हैं, कौन से कंडेंसेशन के थ्रू बनाते हैं, तो आंसर क्या होता है उसमें, क्लेजन कंडेंसेशन। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो रिएक्शन क्या होगा कि रिएक्शन यहाँ से तो होगा नहीं, न्यूक्लियोफाइल की तरह अटैक करेगा नहीं, क्यों? रीजन बता दिया कि जो जुड़ेगा वही निकलेगा, तो रिएक्शन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो रिएक्शन का नेचर होगा चेंज, और रिएक्शन आगे बढ़ने के लिए क्या चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन निकलेगा। तो क्या होगा, इसका काम क्या हो जाएगा, ये स्ट्रॉन्ग बेस की तरह बिहेव करेगा, और यहाँ से क्या होगा, ये एसिडिक हाइड्रोजन यहाँ से निकाल लेगा। तो बताओ जब H प्लस निकलेगा तो सी एच टू पे चार्ज कैसा आ जाएगा, नेगेटिव, और ये H प्लस जो है ये सी एस, ये C S three O negative को मिल गया, तो क्या बन गया सी एस थ्री ओ एच, तो क्या मिल गया आपको सी एस थ्री ओ एच, और यहाँ से आपका तैयार हो गया न्यूक्लियोफाइल। यहाँ से क्या तैयार हो गया आपका न्यूक्लियोफाइल तैयार हो गया।
अब यही न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, अटैक करेगा। तो ये सेम टू सेम वैसा ही है कि नहीं बताइए, जैसा हम लोगों ने एल्डोल कंडेंसेशन में पढ़ा था वैसा ही यहाँ। फर्क क्या है, प्रोडक्ट का फर्क क्या है यहाँ पे, प्रोडक्ट का, और थोड़ा सा स्लाइट चेंज है मैकेनिज्म का, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं कि क्या होगा। सबसे पहले न्यूक्लियोफाइल बना लिया। अब दूसरे स्टेप में क्या होगा यहाँ पर कि भाई आपके पास क्या बन चुका है, न्यूक्लियोफाइल, जो हम लोगों ने पिछले स्टेप में देखा, और यही सेम मॉलिक्यूल लिया, कम से कम दो बार लेते हैं। तो क्या होगा, अब ये अटैक करेगा इस पर, जैसे ही अटैक करेगा ये कहाँ जाएगा, पाई बॉन्ड शिफ्ट होकर ऑक्सीजन पे। जैसे ही ऑक्सीजन पे जाएगा, ऑक्सीजन पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। देख सकते हैं आप इस ऑक्सीजन पे चार्ज कैसा आ गया, नेगेटिव चार्ज। अब पिछले केस में क्या हो रहा था कि आपके पास कोई लिविंग ग्रुप नहीं था, तो क्या हो रहा है, उसको H plus मिल जाता था और ऑक्सीजन पे आ जाता था OH। लेकिन इस बार आपके पास एक अच्छा लिविंग ग्रुप है, तो क्या होगा, ये जैसे ही वापस आएगा, शिफ्ट करेगा, यहाँ डबल बॉन्ड बनाएगा, ये लिविंग ग्रुप आसानी से यहाँ से क्या करेगा, लीव कर जाएगा। तो बताओ फिर से क्या बन जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ। तो क्या हो गया आपके पास यहाँ से कि इस सी एच थ्री पे क्या हो गया, सी डबल बॉन्ड ओ आ गया। सी एच थ्री पे क्या आ गया, सी डबल बॉन्ड ओ, और बाकी जैसा था एज इट इज़ वैसा ही लिखा रह गया। देखिए यहाँ से C H two C double bond O O C H three, ठीक है ना। और निकला भी कौन, देखिए यहाँ से ओ सी एच थ्री नेगेटिव, जो जुड़ रहा था वही निकल भी रहा है, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा मैकेनिज्म था। फ़र्क क्या है, फ़र्क बस इतना सा है कि पहले वाले में OH रह जाता था, लेकिन इस बार डबल बॉन्ड O है। तो आप रिएक्शन देखकर पहचानेंगे कैसे, तो सिंपल आपको रिएक्शन देख के क्या पहचानना है यहाँ पर कि लिविंग ग्रुप है, तो आपके पास दिमाग में क्या आना चाहिए, अच्छा इस तरह का कोई रिएक्शन अगर दिख रहा है आपको जिसमें लिविंग ग्रुप है और उसी से मिलता जुलता रीजन दिया हुआ है, मतलब ये कैसा है, ईस्टर है, और ईस्टर से आपको क्या दिख रहा है, बीटा कीटो ईस्टर दिख रहा है, मतलब आप समझ जाएंगे कि वो कैसा रिएक्शन है, क्लेजन कंडेंसेशन वाला है। तो लिविंग ग्रुप होने की वजह से इस सी डबल बॉन्ड ओ में कोई चेंज नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि जब अटैक करेगा तो ये कहाँ जाएगा, ऊपर, फिर कहाँ आएगा, नीचे। तो जब वापस आएगा तो क्या होगा, यहाँ से ये लिविंग ग्रुप की तरह ओ सी एच थ्री बाहर निकल जाएगा। तो डायरेक्ट बनाने का तरीका समझ में आ गया होगा, आई होप कब क्या करना है, बस क्या करना है, ले जाकर जोड़ देना है और आपको लिविंग ग्रुप को निकाल देना है। तो चलिए इस पर बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे ये दो क्वेश्चन है, तो डायरेक्ट कैसे बनाते हैं, मैकेनिज्म से आप बना सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो अगर हम लोग मैकेनिज्म देखें यहाँ पर, तो डायरेक्ट बनाने की कोशिश करें तो डायरेक्ट बनाने की कोशिश में क्या होगा, देखिए यहाँ क्या है ओ पी एच, और यहाँ पर आपको रीजन भी क्या दिख रहा है, P H, O P H दिख रहा है ना, ओ नेगेटिव पी एच, मतलब ये कैसा है, क्लेसन कंडेंसेशन वाला रिएक्शन हो सकता है यहाँ पे। अब आपको क्या दिख रहा है कि भाई क्या होगा, तो पहले हम लोग क्या देखेंगे, डायरेक्ट प्रोडक्ट कैसे बनाएंगे, जो लिखा है सी एच थ्री लिख देंगे, तो लिखा सी एच थ्री, फिर क्या लिखेंगे सी, इस पर क्या करेंगे डबल बॉन्ड ओ ही रहने देंगे, है ना। ये ओ पी एच कैसा है, लिविंग ग्रुप, तो ये तो निकल गया होगा, तो इससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो यहाँ क्या देंगे बॉन्ड। अब ऐसा ही एक और मॉलिक्यूल होगा ना, ऐसा ही एक और मॉलिक्यूल होगा, लेकिन उसमें सी एच टू पे चार्ज कैसा होगा, नेगेटिव, है ना, और क्या हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, और क्या हो जाएगा ओ पी एच, तो ये इस पर जुड़ जाएगा, ये क्या हो जाएगा C H two C double bond O, और ये क्या हो जाएगा पी एच। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए फटाक से पॉज कीजिए और क्वेश्चन नंबर टू बनाकर दिखाइए।
आई होप आपने आंसर कर लिया होगा। बस यहाँ पर फ़र्क क्या है आपके पास कि ये आपके पास क्या है, ये अल्फ़ा है और ये बीटा है। तो अगर किसी ने यहाँ से एच निकाल दिया है तो आपका आंसर क्या हो गया है, गलत हो गया है। तो आपको ध्यान क्या रखना है भाई, बीटा से नहीं निकालना है, कहाँ से निकालना है, अल्फ़ा से एच निकालना है। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, सबसे पहले हो जाएगा सी एच थ्री, वैसा ही रह जाएगा, फिर क्या हो जाएगा सी एच टू, फिर क्या होगा C double bond O, O C H three तो लिविंग ग्रुप था, है ना, तो वह क्या हो गया, लिविंग ग्रुप बन के निकल गया। तो जुड़ेगा कौन, यहाँ से जुड़ेगा, है ना, यहाँ से दूसरा मॉलिक्यूल ऐसा आएगा तो यहीं से जुड़ेगा। तो इस पर कौन आएगा, सी एच, सी एच से एक क्या जुड़ा हुआ है, C H three, C H से एक क्या जुड़ा हुआ है, सी एच थ्री, और फिर उससे कौन जुड़ा हुआ है, सी डबल बॉन्ड ओ, और उससे कौन जुड़ा हुआ है, ओ सी एच थ्री। तो जिसका भी ये आंसर आया है उसका क्या है, सही है। और बाकी अगर कुछ किसी ने बीटा से जोड़ दिया है तो आंसर क्या है, गलत है। मैं वापस से डिस्कस कर रहा हूँ, देखिए आप समझने की कोशिश करिए मैं क्या बोल रहा था। मैं बोल रहा था कि जैसे लिखा हुआ है C H three C H two C double bond O और क्या लिखा हुआ है, ओ सी एच थ्री, ये लिखा हुआ है ना। तो सबसे पहले न्यूक्लियोफाइल जनरेट करेंगे तो इसका न्यूक्लियोफाइल क्या बनेगा, यहाँ से न्यूक्लियोफाइल अपन हम लोगों का बन जाएगा C H three C H negative, यहाँ से न्यूक्लियोफाइल होगा ना क्योंकि ये अल्फा है तो एच भी यहीं से निकलेगा। और फिर क्या होगा, सी डबल बॉन्ड ओ और इधर क्या हो जाएगा, ओ सी एच थ्री। समझ में आ गया ना। अब क्या होगा कि भाई ये न्यूक्लियोफाइल की तरह इस पर अटैक करेगा, ये ऊपर जाएगा, फिर वापस आएगा बॉन्ड, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से ओ सी एच थ्री निकल जाएगा। तो देखिए हुआ क्या, आपका जो प्रोडक्ट बना उसमें क्या दिखा कि सी एच थ्री तो वैसा ही रह गया, फिर क्या है सी एच टू, फिर क्या है सी डबल बॉन्ड हो तो वैसा ही रह गया, निकला कौन, ओ सी एच थ्री, तो उसको हटा दिया। फिर जुड़ा कौन, ये जुड़ा ना, ये वाला कार्बन जुड़ा ना, तो ये कार्बन लिखा सी एच। अब बताओ उस सी एच पे कौन जुड़ा हुआ है, एक सी एच थ्री और एक C double bond O C H three, तो सी एच पे दो ग्रुप जुड़ेंगे, एक क्या जुड़ेंगे, एक जोड़ेंगे सी एच थ्री और एक जोड़ेंगे C double bond O O C H three. लिखने का तरीका कोई किसी भी तरीके से लिख सकता है, बस ये मॉलिक्यूल होना चाहिए। आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा कि आंसर किस तरीके से मैंने बनाया है, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा था, डायरेक्ट बनाने का तरीका भी है, जिसको डायरेक्ट नहीं आता तो वो इस तरह से मैकेनिज्म कर सकता है। शॉर्ट फॉर्म में तरीका है कि एक न्यूक्लियोफाइल आप जनरेट कर लें और फिर उसके अकॉर्डिंग सोच लें। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है न्यूक्लियोफाइल कहाँ से जनरेट हो रहा है भाई, तो अल्फा एच निकलना है आपको, ना कि बीटा वाला, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं। तो अभी हम लोगों ने क्या देखा, सिंपल एक ही मॉलिक्यूल में क्लेजन कंडेंसेशन करा रहे थे ना, ऐसा भी हो सकता है क्रॉस क्लेजन कंडेंसेशन, जैसे क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन था वैसे ही क्रॉस क्लेजन कंडेंसेशन। मैकेनिज्म में कोई चेंज आएगा क्या, नहीं आएगा। बस किसमें होगा कि इस बार दो मॉलिक्यूल के बीच करा रहे हैं, तो दो मॉलिक्यूल के बीच जब कराएंगे तो क्या कहलाएगा, क्रॉस क्लेजन कंडेंसेशन कहलाएगा। तो भाई फर्क क्या है, कुछ फर्क नहीं है, दोनों में आपके पास रिएजेंट जो है उसमें ऐसा ग्रुप होना चाहिए। जैसे यहाँ क्या है, ओ ई टी, यहाँ भी क्या है ओ ई टी, तो बताओ रिएजेंट क्या होगा, ई टी ओ एच, है ना, E two O negative N A plus in the presence of E T O H. तो जैसा लिविंग ग्रुप है वैसा ही हम लोग क्या लेंगे, रिएजेंट, क्योंकि जो आया है वो जाएगा भी, है ना, तो जो जुड़ेगा वही निकलेगा, तो रिएक्शन वहाँ से आगे बढ़ेगा नहीं, तो अल्फा हाइड्रोजन चाहिए होगा। तो अल्फा हाइड्रोजन किसके पास है भाई, अल्फा हाइड्रोजन इसके पास है, तो न्यूक्लियोफाइल कौन जनरेट करेगा, न्यूक्लियोफाइल जनरेट करेगा ये और अटैक करेगा फिर इस पे। तो डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाएंगे तो क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे H C double bond O, देखिए लिखा हुआ H C double bond O, फिर क्या होगा, ये ओ ई टी तो लिविंग ग्रुप की तरह निकल जाएगा, क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज बन के जब इस पर अटैक करेगा तो ओ ई टी बाहर। तो बताओ यहाँ से कौन जुड़ेगा, यहाँ सी एच टू हो जाएगा, तो कौन जुड़ा हुआ है देखिए सी एच टू, फिर जो ग्रुप था वो एज इट इज ऐसा लिखा हुआ है, देखिए C double bond O E T, है ना, सिंपल। जैसा पिछला मैकेनिज्म था यहाँ भी क्या है सेम, फटाफट मैकेनिज्म देख लेते हैं, वही चीज़ है। ई टू ओ नेगेटिव क्या करेगा, यहाँ से एच प्लस निकालेगा, तो सी एच टू पे चार्ज कैसा आ जाएगा, नेगेटिव, देखो आ गया ना नेगेटिव चार्ज। फिर क्या है C double bond O E T, यहाँ भी क्या है C double bond O E T, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या हो रहा है, आपको क्या दिख रहा है भाई, नीचे दिख रहा है कि भाई हम लोगों का न्यूक्लियोफाइल बन गया। अब न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, इस पर अटैक करेगा, जैसे ही अटैक करेगा ये कहाँ जाएगा, ऊपर पाई बॉन्ड शिफ्ट होगा, फिर वापस आएगा जब पाई बॉन्ड, तो क्या हो जाएगा, यहाँ से अच्छा लिविंग ग्रुप है तो आसानी से लिविंग ग्रुप बनकर निकल जाएगा, तो आपका प्रोडक्ट ये बन जाएगा। सेम टू सेम मैकेनिज्म है ना, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये क्या हो गया आपका क्रॉस क्लेजन कंडेंसेशन कहला गया। क्रॉस क्यों कहलाया, क्योंकि दो अलग अलग मॉलिक्यूल के बीच में हो रहा था। सिंपल कब होगा, जब दोनों एक ही मॉलिक्यूल रहेंगे, है ना, तो क्या हो जाएगा वो सिंपल कहलाएगा। अब एक और हो सकता है, पता ही आप लोगों को कौन सा वाला, इंट्रामोलिकुलर वाला, है ना, इंट्रामोलिकुलर क्लेजन कंडेंसेशन, मतलब एक ही मॉलिक्यूल में जब आपके पास क्या हो जाए इंट्रामोलिकुलर क्लेजन कंडेंसेशन कब बोलेंगे, जब एक ही मॉलिक्यूल में क्लेजन कंडेंसेशन होगा। फिर वही चीज़ दिख रहा है आपको, ई टी ओ नेगेटिव, यहाँ O E T, O E T leaving group same है। अब आपके पास आता है फिर से वही चीज़ कि भाई ये भी अल्फा है और ये भी अल्फा है, तो कहाँ से निकालें हम लोग, तो जब आप लोग क्या करेंगे यहाँ से निकालेंगे तो इस पर नेगेटिव आएगा, एच निकलने पे एच निकल जाएगा, और जब यहाँ से एच निकालेंगे तो इस पर नेगेटिव आएगा। तो बताओ इन दोनों में से नेगेटिव ज़्यादा स्टेबल कौन है, ये वाला, क्योंकि ये किस में जाएगा, कॉन्जुगेशन में जा रहा है ना, इधर भी जा रहा है, इधर भी जा रहा है, जबकि ये सिर्फ इधर जा रहा है। तो क्या जा रहा है भाई, ये कंजुगेशन में जा रहा है, तो ज़्यादा कंजुगेशन में ये जा रहा है, मतलब इसका हाइड्रोजन ज़्यादा एसिडिक होगा, क्योंकि H प्लस निकलने के बाद उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है, मतलब यहाँ से हाइड्रोजन निकालना ज़्यादा आसान है। तो बताओ ज़्यादा एसिडिक जहाँ जो है कार्बन, उस कार्बन से हाइड्रोजन निकालना ज़्यादा आसान है, मतलब वो एसिडिक हाइड्रोजन ज़्यादा है। तो क्या होगा भाई कि यहाँ से H निकलेगा तो इस पर चार्ज क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज, और यही नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, इस पर अटैक करेगा और यहाँ से ओ ई टी बाहर निकल जाएगा, है ना। पहले ये ऊपर जाएगा, फिर बॉन्ड वापस आएगा, फिर ओ ई टी बाहर निकल जाएगा, तो कितना रिंग में रिंग बन जाएगा ना यहाँ से। तो आप बना सकते हो ना, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर कैसे हो जाएगा, जैसे मैं बना ही देता हूँ आपको, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके पास कि भाई यहाँ से कौन जुड़ा हुआ है, C H two, C H two से कौन जुड़ा हुआ है, सी एच टू, फिर उसके बाद क्या जुड़ा हुआ है, सी, और सी पे क्या है, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। उस सी डबल बॉन्ड ओ से कौन जुड़ा, सी एच, उस सी डबल बॉन्ड से कौन जुड़ा, सी एच, ये वाला सी एच जुड़ा ना, और ये जुड़ा हुआ है इससे, लेकिन इस सी एच से कौन जुड़ा हुआ है, ये पूरा पार्ट जुड़ा हुआ है ना, तो इस सी एच से कौन जुड़ा हुआ है, सी डबल बॉन्ड ओ, और इससे कौन जुड़ा हुआ है, ओ ई टी।
तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के रिएक्शन में क्या बोलेंगे हम लोग, इंट्रामोलिकुलर क्लेजन कंडेंसेशन, क्योंकि एक ही मॉलिक्यूल में हो गया। बात समझ रहे हैं ना, किसी कोई दिक्कत नहीं है, बड़ा सिंपल सा था। पहले आपको क्या ढूंढना था, मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन, है ना। तो ज़्यादा एसिडिक कौन है, अल्फा एच कौन सा वाला एसिडिक था पता चल लिया, जिसमें कंजुगेशन ज़्यादा हो रहा था वहाँ से एच निकाल दिया। उसके बाद फिर क्या हो गया, अटैक किया, रिंग का फॉर्मेशन हुआ, जो ग्रुप जहाँ था वहाँ लिख दिया, आंसर हो गया। ठीक है, बड़ा सिंपल है। और साथ में निकल गया होगा फिर से वही घिसे पिटी चीज़, जो जुड़ा है जो आया है वो जाएगा भी, ई टी ओ नेगेटिव पर। ठीक है, तो ये सिंपल सा हम लोगों ने पढ़ा क्लेजन कंडेंसेशन, जिसमें हम लोगों ने तीन टाइप देखे, सिंपल, क्रॉस एंड इंट्रामोलिकुलर, तीनों देख लिया। चलिए हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन जो है वो है पर्किन रिएक्शन। किस क्या बोलते हैं हम लोग इसको, पर्किन रिएक्शन। तो पर्किन रिएक्शन में क्या होता है कि जब हम लोग बेंजाल्डिहाइड का रिएक्शन कराते हैं एनहाइड्राइड के साथ, तो क्या होता है, सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन होता है, सिनेमिक एसिड का। तो जब पहला स्टेप आप देखोगे ना, पहला स्टेप सेम टू सेम वैसा ही है, किसकी तरह, क्लेजन कंडेंसेशन जैसा, लेकिन इसमें दूसरा स्टेप एक्स्ट्रा ऐड किया गया है, कौन सा, हाइड्रोलिसिस वाला, है ना। कौन सा ऐड किया गया, हाइड्रोलिसिस वाला। तो अब यहाँ पर आपको दिमाग खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कोई लिविंग ग्रुप नहीं है, ये एच है, ये बेंजीन है, ये लिविंग ग्रुप नहीं है। तो क्या होगा भाई, यहाँ पर मैकेनिज्म क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर भी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो रिएजेंट रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये जो है, अगर ये एज अ न्यूक्लियोफाइल इस कार्बन पे अटैक करेगा तो ये जब वापस आएगा बॉन्ड तो क्या होगा, फिर से यही ग्रुप निकलेगा। देखिए O C double bond O C H three, तो जो जुड़ रहा है वही निकल रहा है। तो रिएजेंट इसलिए हम लोगों ने वैसा ही रखा है कि जो जुड़ेगा वही निकलेगा। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब एनहाइड्राइड के ऊपर रिएक्शन होता है न्यूक्लियोफिलिक टाइप का, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता उस रिएक्शन को, मतलब रिएक्शन आगे बढ़ेगा नहीं, क्योंकि जो आ रहा है, जुड़ रहा है, वही निकल भी रहा है। समझ रहे हो कि नहीं। तो फिर से रिएक्शन कैसा हो जाएगा, फिर से रिएक्शन वही होगा कि अल्फा हाइड्रोजन निकलेगा। आप यहाँ से निकालो, यहाँ से निकालो, बात बराबर है, क्योंकि मॉलिक्यूल कैसा है, सिमेट्रिकल है। तो मैकेनिज्म लगभग यहाँ पर क्या होगा, सेम होगा, बस एक स्टेप एक्स्ट्रा हो जाएगा, कौन सा वाला, हाइड्रोलिसिस वाला स्टेप एक्स्ट्रा हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है। ठीक है ना। तो देखते हैं भाई सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन कैसे होता है, मैकेनिज्म पे आते हैं हम लोग। तो जब मैकेनिज्म की तरफ बढ़ेंगे हम लोग, तो पहला स्टेप तो वही घिसा पिटा है। देखो यहाँ पे एनहाइड्राइड लिया, एनहाइड्राइड क्या करेगा, यहाँ से H प्लस निकाल लेगा। ये जो H प्लस निकालेगा तो इस पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज, और ये C H three C double bond O negative को क्या मिल जाएगा, H प्लस मिल जाएगा। तो क्या बन जाएगा, C H three C double bond O H, है ना, एसिटिक एसिड का फॉर्मेशन कर लेगा। अब ये बन के तैयार है आपका न्यूक्लियोफाइल। न्यूक्लियोफाइल का काम क्या होगा, अटैक करना कार्बन के रूप पे, है ना। तो ये अटैक करेगा दूसरे मॉलिक्यूल पे, जैसे ही इस पे अटैक करेगा ये क्या होगा, ये वापस आएगा। तो बताओ ऑक्सीजन पे चार्ज कैसा आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज, देखो आ गया। अब आपके पास क्या था, एसिड है ना, तो एसिड के पास जो है H, ये तो हाईली एसिडिक है, ये आराम से H प्लस निकाल देगा, तो इस O नेगेटिव को क्या मिल जाएगा, H प्लस मिल जाएगा ना। तो बताओ क्या बन जाएगा, OH मिल गया, बताओ OH हो गया ना यहाँ से। तो क्या हो गया, यहाँ तक तो पहुँच गए, यहाँ तक तो मैकेनिज्म सेम है, क्योंकि यहाँ पर कोई लिविंग ग्रुप था तो कोई निकला नहीं यहाँ पे, इस वजह से H प्लस मिल गया इसको, H प्लस मिल गया तो क्या हो गया यहाँ पर H, और आपके पास यहाँ पे बना भी था एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड का हाइड्रोजन जो है बहुत अच्छा एसिडिक है, आराम से निकल जाएगा, H प्लस मिल जाएगा। तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि सेम मैकेनिज्म चल रहा है। लेकिन थर्ड स्टेप में थोड़ा चेंज आएगा। थर्ड स्टेप में क्या होगा कि थर्ड स्टेप में हो जाएगा आपका हाइड्रोलिसिस। थर्ड स्टेप में क्या हो जाएगा, हाइड्रोलिसिस, क्योंकि दिया हुआ था हम एच थ्री ओ प्लस, तो हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो क्या हो जाएगा, बताया शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक बताया ना आपको, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो यहाँ से क्या होता है, बॉन्ड ब्रेक होता है। तो जैसे ही बॉन्ड ब्रेक होगा तो बताओ इस कार्बन से लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव तो जुड़ेगा कौन, OH वाला पार्ट, और ये कैसा है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव तो जुड़ेगा कौन, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला पार्ट। तो बताओ यहाँ से क्या जुड़ गया आपके पास, ये वाला पार्ट एक बन गया ना यहाँ से, तो क्या क्या है जुड़ा, पी एच सी एच पे क्या है OH, दिख रहा है आपको, पी एच सी एच पे क्या है OH, फिर क्या है C H two C double bond O, C H two C double bond O, और जुड़ा कौन वाटर से, OH वाला पार्ट, तो ये बन गया आपका। और साथ में क्या बना, यहाँ से क्या मिले आपको, C H three C double bond O और फिर OH, देखिए यहाँ से मतलब एसिटिक एसिड। तो देखिए क्या मिला, C H three C double bond O H, यहाँ पे भी वैसा ही है ना। अब क्या हो जाएगा भाई, हीट करेंगे तो फिर से वही सिंपल वाटर निकलेगा, तो वाटर निकलेगा तो क्या होगा, सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन, यहाँ से OH और यहाँ से क्या निकलेगा H, तो इन दोनों के बीच क्या आ जाएगा, अल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इन दोनों के बीच क्या हो जाएगा, अल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। मैकेनिज्म बढ़ा रखा है, जब एल्डोल कंडेंसेशन पढ़ाया था तो बताया था कि यहाँ से यहाँ तक कैसे पहुँचते हैं, तो मैकेनिज्म से क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिनेमिक एसिड। और अगर ये चेंज कर दे तो चेंज कर देगा तो उसको हम लोग फिर अपना टर्म देंगे अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड एसिड। नाम कैसे पड़ा अल्फा बीटा, ये क्या है अल्फा, ये क्या है बीटा, तो नाम क्या हो जाएगा फिर से अल्फा बीटा क्या अनसेचुरेटेड है, डबल बॉन्ड है, और ये क्या है एसिड, तो नाम क्या हो गया अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड एसिड। जबकि अल्डोल कंडेंसेशन में आपको याद होगा क्या बन रहा था, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड aldehyde या फिर अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कीटोन। तो यहाँ पर कोई फर्क नहीं है मैकेनिज्म में, मैकेनिज्म वैसा ही है, बस क्या हो गया कि एक्स्ट्रा क्या हो गया कि हम लोग ने यहाँ पर क्या करा दिया, हाइड्रोलिसिस करा दिया, जिसकी वजह से एनहाइड्राइड ब्रेक हो गया और यहाँ से आपको दो एसिड्स मिल गए, है ना। ये भी एसिड है और ये भी क्या है आपको एसिड है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो आपको याद रखना, ये डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आता है कि सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन कैसे करते हैं, तो हम लोग कौन से मेथड के थ्रू करते हैं, पर्किन्स रिएक्शन के मेथड के थ्रू करते हैं। अब एक लास्ट टाइप का रिएक्शन बच गया हम लोगों के पास जो इंपॉर्टेंट है, कैनिजारो रिएक्शन। देन आपका aldehyde and ketone खत्म हो जाएगा। तो मैंने उसके लिए सेपरेट अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको कैनिजारो रिएक्शन पढ़ाऊंगा। तो कैनिजारो और एल्डोल जो है वो दोनों बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। बोर्ड में बहुत बार मैकेनिज्म के साथ साथ वो पूछे गए हैं और जेई में भी इस पर बेस्ड क्वेश्चन आते रहे हैं, MEDICAL में भी आते रहे।
लेकिन बोर्ड में हमेशा से रहा है BIHAR BOARD में कि मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन आता है, इस पर CBSE में कभी-कभी पूछा गया है। तो चलिए हम लोग इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन, मैं आपको दो क्वेश्चन दिया है यहाँ पर, आपको ये दो क्वेश्चन सोचना है कि भाई ये दोनों का आंसर क्या होगा। आपको देखने में लग रहा हो कि सर यहाँ तो यहाँ भी ओ सी एस थ्री है, यहाँ भी ओ सी एस थ्री है, और जो है जो आएगा वो जाएगा भी, तो यहाँ भी वही चीज़ है, तो सर ये दोनों क्लेजन है, तो दोनों क्लेजन की तरफ सोचने लगो। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान दें कि यहाँ पर ओ सी एस थ्री है, ठीक है, यहाँ भी ओ सी एस थ्री है, लेकिन यहाँ पर ओ सी एस थ्री है और एक में एच है, ठीक है ना, इधर पी एच है इधर एच है, मतलब दोनों के रिएक्शन में थोड़ा बहुत तो चेंज आएगा, दोनों के प्रोडक्ट में थोड़ा सा बनाने का जो आपका नज़रिया होगा वो तो चेंज होगा, क्योंकि अगर लिविंग ग्रुप है तो लिविंग ग्रुप निकल जाएगा तो डबल बॉन्ड ओ रह जाएगा, लेकिन जब लिविंग ग्रुप नहीं निकलेगा तब तो ये डबल बॉन्ड ओ नहीं रहेगा, क्या रहेगा, OH बन जाएगा ना। तो आपको ये सोचना है कि आंसर क्या होना चाहिए, ठीक है। तो फटाफट से क्या करें, इसको सोचें, इसको बनाएं और मुझे ज़रूर भेजें बनाकर कि भाई इसका आंसर क्या होगा। तो आज हम लोग यहीं तक रखेंगे, छोटा सा लेक्चर बनाया था मैंने, छोटे छोटे टॉपिक्स थे। नेक्स्ट लेक्चर में ये चैप्टर मैं कंप्लीट करूंगा, उसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, कैनिजारो रिएक्शन और उस पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। तो ये दोनों आपको बनाकर भेजना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है आपको। मैंने हिंट दे ही दिया आपको कि क्या सोचने की जरूरत है और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एक में लिविंग ग्रुप है और एक में नहीं है। जब लिविंग ग्रुप है तो लिविंग ग्रुप निकलेगा, लेकिन जब नहीं है तो क्या होगा, OH का फॉर्मेशन हो जाएगा, है ना। तो और यहाँ पर हीट तो है नहीं, तो अल्कीन तो बनेगा नहीं। तो आपको इन दोनों के मैकेनिज्म के प्रोडक्ट बनाकर हम लोगों को भेजना है। तो आप विथ मैकेनिज्म बनाकर भेजें तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा कि आप इस दोनों के क्वेश्चन को मैकेनिज्म के साथ बनाकर भेजें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए घर पे रहें, पढ़ते रहें, सेफ रहें। Thank you.